Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ heavy hair oiling, remove tangles and how to tie a Juda की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे। आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइज़, आज मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ। जशन को हमने करवाया था हेयर वॉश। आप देख सकते हैं उसके बाल अब बिल्कुल अच्छी तरह से सूख चुके हैं, बिल्कुल बाल उसके ड्राई हो गए हैं। तो अब मुझे उसके बालों में ऑयलिंग करनी है। ऑयलिंग के लिए मैं यहाँ पर पैराशूट हेयर ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अच्छा वाला ऑयल है। काफ़ी टाइम से मैंने हेयर से रिलेटेड वीडियो शेयर नहीं नहीं की है। काफ़ी कम अब मैं हेयर से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ because जशन बिल्कुल भी नहीं मानता है हेयर स्टाइलिंग के लिए, तो वो बिल्कुल भी नहीं मानता है, इसलिए हेयर स्टाइल की वीडियो तो मैं बिल्कुल भी नहीं शेयर करूँगी। हाँ, हेयर वॉश की या फिर जूड़े की वीडियो या ऑयलिंग की वीडियो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। तो देखिए, सबसे पहले मैंने पैराशूट ऑयल लिया है और उसकी स्कैल्प पर थोड़ा थोड़ा करके लगा रही हूँ। बाद में मुझे सारी स्कैल्प पर, सारी लेंथ पर अच्छी तरह से ऑयल लगाना है, मसाज करनी है। जशन के बाल आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा लंबे हैं, स्ट्रॉन्ग है, हेल्दी बाल हैं। जशन के बालों की लेंथ और ज़्यादा दिन बर दिन इंक्रीज़ हो रही है। बहुत ज़्यादा हैवी बाल हैं उसके, बिल्कुल हाथ में भी नहीं आते हैं, इतने ज़्यादा उसके भारी बाल हैं। तो ऑयलिंग मुझे हफ्ते में दो बार करनी पड़ती है। अब जैसे Summer स्टार्ट है तो आप अपना हेयर ऑयल चेंज भी कर सकते हैं। आप एमवे कंपनी का आंवला ऑयल यूज़ करके देखिए, उसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। Summer में तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं इस ऑयल के। आंवला से बने हुए हेयर ऑयल काफ़ी ज़्यादा गर्मियों में बेनिफिशियल होते हैं। इसके अलावा आप मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल तो हम हर सीज़न में यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे फ़ायदे हैं उसके। जशन के बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है, दिन बर दिन उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हो रहे हैं, जिस वजह से ऑयल का यूज़ बहुत ज़्यादा होता है। काफ़ी ज़्यादा ऑयल मुझे उसके बालों में लगाना पड़ता है। हफ्ते में दो बार ऑयलिंग मुझे करनी पड़ती है क्योंकि वो पटका वेयर करता है तो ऑयल बहुत जल्दी ऑब्ज़र्व हो जाता है हो जाता है। तो मुझे हफ्ते में दो बार ऑयलिंग करनी पड़ती है। आप उसके बालों की लेंथ देख सकते हैं, जस्ट लेंथ नहीं, उसके बाल हैवी भी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा भारी बाल है उसके, मतलब मेरे हाथों में नहीं उसके बाल आते हैं, इतने ज़्यादा हैवी हैं। इस वजह से ऑयल बहुत ज़्यादा लगता है उसके बालों में। अगर मैं बिना ऑयलिंग के उसके बालों में कॉम्बिंग करती हूँ तो वो बहुत ज़्यादा उसे पेन होती है, इसीलिए बहुत ज़्यादा ऑयल लगाने के बाद ही मैं टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव करती हूँ। उसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है। जैसे कि अब उसके बालों में इतने ज़्यादा टेंगल्स है बट उसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है। उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग उसके बाल हैं।
अगर आप अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे, अपने बालों को कवर करके रखेंगे, ब्रेड बनाकर रखेंगे या फिर आप ऑयलिंग टाइम पर करेंगे या फिर आपके बालों में डैंड्रफ या इचिंग की ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आपके बाल बहुत जल्दी बढ़ेंगे। हमारे बाल किसी ना किसी वजह से ही मतलब टूटते झड़ते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम होती है। अगर आपको भी डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, ईचिंग की प्रॉब्लम है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो आप एक तो अपने खाने पीने का ध्यान रखें, इसके अलावा आप बालों पे ऑयलिंग टाइम पर करें, अपने बालों को ज़्यादा ड्राई ना रखें, ब्रेड बनाकर रखें, अपने बालों को कवर करके रखें, ज़्यादा अपने बालों को खुला खुला ना छोड़ें या फिर अपने बालों में ज़्यादा जो हीट टूल्स होते हैं, जैसे कि हमें ज़्यादा ड्रायर का यूज़ नहीं करना चाहिए, स्ट्रेटनर का ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। इन सभी चीज़ों से हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं। ये दो चार चीज़ों का अगर हम अच्छी तरह से ध्यान रखेंगे तो हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। जशन तो आपको पता है कि उसके बाल तो पूरा वीक कवर ही रहते हैं, क्योंकि उसे जूड़ा करना होता है, जिस वजह से उसके बाल कवर रहते हैं और इसी वजह से उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं। गर्ल्स को तो चलो होता है कि बाल कभी हम खुले छोड़ लें या फिर कोई हेयर स्टाइल कर लें तो ठीक है, ये भी ज़रूरी है, बट हमें उसके साथ साथ अपने बालों की पूरी केयर भी करनी चाहिए। तो गाइस देखिए, ऑयलिंग मैंने काफ़ी हद तक उसके बालों में कर दिया, काफ़ी ज़्यादा ऑयल मैंने उसके बालों में लगाया, लेंथ पे अच्छी तरह से ऑयल लगा लिया है, मसाज भी साथ साथ में मैं कर रही हूँ। अब मुझे उसके बालों में से टेंगल्स को रिमूव करना है। सबसे मुश्किल जो काम है वो यही है कि टेंगल्स को रिमूव करना मेरे लिए मुश्किल नहीं है, बट जशन को बहुत ज़्यादा पेन फील होती है क्योंकि उसके बाल लंबे हैं, टेंगल्स रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। जिस दिन मैं उसे हेयर वॉश करवाती हूँ उस दिन उसके बाल मतलब काफ़ी ज़्यादा हैवी लगते हैं, बट जब मैं उसे उसके टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कर देती हूँ, जूड़ा कर देती हूँ, तो एक दो दिन बाद उसके बाल काफ़ी हद तक सिल्की हो जाते हैं, थोड़े सॉफ्ट भी हो जाते हैं। जिस दिन वो हेयर वॉश करता है उस दिन तो उसके बालों को संभालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, टेंगल्स रिमूव करना बहुत मुश्किल होता है। तो आज टेंगल्स में आप देख सकते हैं कि सारे बाल मैंने आगे की तरफ किए हैं, क्योंकि जब मैं पीछे की तरफ बाल करके उसके टेंगल्स को रिमूव करती हूँ ना, तो क्योंकि मुझे उसका जूड़ा करना होता है, बाल फिर सारे आगे करने पड़ते हैं, तो फिर से टेंगल्स पड़ जाते हैं। तो इसीलिए आज मैंने सबसे पहले उसके बालों को आगे किया है, साथ में टेंगल्स रिमूव करके ब्रेड करके मैं उसका जूड़ा कर दूँगी। आप देख सकते हैं कि कितनी इससे पेन फील हो रही है।
छोटा है, अभी काफ़ी ज़्यादा छोटा है, जिस वजह से मतलब ठीक है, बट बाल उसके इतने ज़्यादा हैवी हैं, एज के अकॉर्डिंग उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं। तो गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना और वीडियो को लाइक तो ज़रूर करना। आप वीडियो देखते ज़रूर हैं बट लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ Friends लाइक ज़रूर कीजिए। लाइक करने का कोई भी मतलब चार्ज नहीं पे करना पड़ता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। बट ये है कि हमें थोड़ी मोटिवेशन मिल जाती है कि हाय हमें कितने अच्छे लाइक्स मिले हैं, बस यही बात होती है। तो देखिए टेंगल्स मैं अच्छी तरह से रिमूव कर रही हूँ। अभी साथ में मुझे ब्रेड बना देनी है, उसका जूड़ा कर देना है, उसके बाद मैंने पटका वेयर कर देना है उसे। तो देखिए सारे टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कर दिया, मैं ब्रेड बना रही हूँ। बालों की लेंथ देखिए कितनी सुंदर उसके बालों की लेंथ है। मुझे उसके बाल बड़े ही सुंदर लगते हैं, बड़ी अच्छी बालों की लेंथ है। मैं उसे हर बार यही कहती हूँ कि हाय काश मेरे ऐसे बाल होते ना तो मैं अपने बालों की बड़ी अच्छी केयर करती। मतलब जशन चिढ़ता है इस बात से कि हाय मेरे कितने लंबे बाल हैं, हाय मेरे कितने लंबे, बट मैं उसे यही कहती हूँ कि नहीं भी अगर ये किसी और के होते हैं ना, स्पेशली किसी गर्ल के होते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा खुश होती कि मेरे इतने सुंदर बाल हैं। तो अब उसके टेंगल्स रिमूव हो चुके हैं, अब उसके फेस पर थोड़ी सी हंसी भी आ गई है। तो देखिए ब्रेड मैंने बना दी है। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना। तो देखिए Friends मैंने उसका जूड़ा बना दिया है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चलिए Friends अब मैं आपको मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, Bye.